इस वीडियो में हम आपको dehydration of alcohol का रिएक्शन और उस साथ में उसका मैकेनिज्म बताने वाले हैं। ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट Important question है बीएससी के एग्जाम में, क्योंकि यह भी लगभग हर साल आता है। देखिए यहाँ पर दो हज़ार कितने का सोलह का अनसाल पेपर है और देखिए यहाँ पर write the reaction and its mechanism of dehydration of alcohol. Dehydration of alcohol का जो है आपको मैकेनिज्म बताना है। यह पाँच नंबर में पूछा गया है, लगभग हर साल आया है यह। तो पहले dehydration of alcohol मतलब डिहाइड्रेशन मतलब एच टू ओ वाटर का alcohol में से निकलना ही क्या dehydration of alcohol कहलाता है। डिहाइड्रेशन मीन्स कि किसी में से वाटर मालिक्यूल निकल जाए, उसी को डिहाइड्रेशन कहते हैं। और यहाँ alcohol दिया है तो alcohol में से हम वाटर को रिलीज कर दे, निकाल दे, तो वह हमारे पास जो मिलता है उसी को डिहाइड्रेशन रिएक्शन कहते हैं। देखिए क्या होता है dehydration of alcohol. When ethanol is treated with concentration sulphuric H two S O four acid at one hundred seventy seventy degree temperature to give ethylene, या आप कह सकते हैं alkene. जब हम फिन जब हम alcohol, यहाँ alcohol है, alcohol में हमने एथेनॉल लिया है, इसी को आप एथिल alcohol कहते हैं। जब हम एथेनॉल को ट्रीट करते हैं कंसंट्रेशन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ हायर टेम्परेचर 170 डिग्री सेंटीग्रेड, तब हमको एथिलीन मिलता है, या कहीं कहीं लिखा है alkene, एथिलीन या alkene एक ही मतलब है। देखिए सब यह आपका एथिल alcohol है या इसी को एथेनॉल कहते हैं। इसको कंसंट्रेशन सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ रिएक्ट करा देते हैं इन और हायर टेम्परेचर 170 डिग्री सेंटीग्रेड, तब हमको alkene या एथिलीन मिलता है। और देखिए वाटर आपका बाहर निकल गया। आप मैकेनिज्म कैसे लिखेंगे, मैकेनिज्म पे आइए। मैकेनिज्म में फर्स्ट स्टेप क्या लिखेंगे, प्रोटोनेशन ऑफ alcohol. Alcohol आपका जो सी टू, आप इसको सी यहाँ पर सी टू एच फाइव हमने लिखा तो आप C H three C H two O H इस तरह से लिख सकते हैं। तीन हाइड्रोजन यहाँ पर, दो यहाँ, पाँच, पाँच हाइड्रोजन, एक कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन। प्रोटोनेशन मतलब प्रोटॉन, प्रोटॉन मतलब एच प्लस का जुड़ना ही, एच प्लस का alcohol में जुड़ना ही प्रोटोनेशन ऑफ alcohol होता है। ये एच प्लस कहाँ से आया, क्योंकि हमने अभिक्रिया जो है एसिड के प्रेजेंस में करवाई है, तो एसिड है तो यह एच प्लस क्या करेगा, देगा। नहीं समझे, देखिए ये आपका H two S O four है, जब यह आयोनाइज होगा तो हमको एच प्लस और प्लस H S O four minus मिलेगा। देखिए हमको एसिड से एच प्लस मिला और यही एच प्लस जाएगा कहाँ, इस ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा और प्रोटोनेशन ऑफ alcohol होगा। तो देखिए ये एच प्लस क्या रिप्रेजेंट करता है कि यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी है और यहाँ ऑक्सीजन पर देखिए लोन पेयर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो यह हमें अपना इलेक्ट्रॉन शेयर्ड करेगा इसको। फिर देखिए C H three C H two oxygen है, ऑक्सीजन ने अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट किया इसको, तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, और ये एक हाइड्रोजन था, एक यह जाकर जुड़ जाएगा तो एच टू। इसी को कहते हैं प्रोटोनेटेड alcohol, प्रोटोनेटेड alcohol या प्रोटोनेटेड एथिल alcohol. हमने इन जनरल में alcohol लिख दिया। अब जो सेकेंड स्टेप होगा एलिमिनेशन ऑफ वाटर, कि इसमें से वाटर मॉलिक्यूल को हम बाहर निकाल दें, या कहीं कहीं बुक में दिया है कि फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन, बुक में दिया है फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन या आप एलिमिनेशन ऑफ वाटर, यह भी सही है। तो आप इसी प्रोटोनेटेड alcohol में से वाटर को बाहर निकाल देंगे। देखिए C H three C H two O, oxygen के ऊपर पॉजिटिव चार्ज या हाइड्रोजन है, इसमें से क्या करेंगे हम वाटर को निकाल देंगे। देखिए यह एच टू ओ, यहाँ से इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, माने इलेक्ट्रॉन की कमी है, यह यहाँ से इलेक्ट्रॉन ले लेगा और यह एच टू ओ के रूप में बाहर निकल जाएगा, और यह बाहर निकल जाएगा तो प्लस में आप एच टू ओ और यह सी एच थ्री है तो सी एच थ्री और C H two, C H two, और इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा क्योंकि यह ऑक्सीजन ने यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है ले लिया है कार्बन का, तो कार्बन के ऊपर कमी हो गई यानी पॉजिटिव चार्ज। इसी को कहते हैं कार्बोकेटायन। कार्बोकेटायन जब कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आए तब कार्बोकेटायन कहते हैं, और इसके ऊपर निगेटिव चार्ज आए तब कार्बोएनायन कहते हैं। और स्टेप थर्ड क्या होगा, रिमूवल ऑफ प्रोटॉन। देखिए जो स्टेप थर्ड होगा क्या है, removal, R E M, removal of proton, या कहीं कहीं बुक में लिखा है आपसे कि loss of proton, carbocation loss of proton, तो उसका मतलब एक ही है। देखिए यह सी एच थ्री है तो यह हमने कार्बन लिखा और एच को यहाँ पर ज़रूरत है तो हम अलग अलग दिखा देते हैं। कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन है, हमने अलग अलग दिखा दिया। यहाँ पर देखिए कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और दो हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है तो एक ऊपर दिखा दीजिए एक नीचे।
रिमूवल ऑफ प्रोटॉन, मतलब यहाँ से एक एच प्लस क्या होगा, बाहर निकल जाएगा, रिमूव हो जाएगा। तो देखिए यह वाला यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी है, यदि यह वाला बॉन्ड यहाँ पर चला जाएगा तो और यह एच प्लस के रूप में बाहर निकल जाएगा। देखिए कार्बन सी और दो हाइड्रोजन बचे हुए हैं, तो सी एच टू, दो हाइड्रोजन सी एच टू, यह वाला यहाँ पर आया डबल बॉन्ड और इसका पॉजिटिव खत्म हो जाएगा क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी थी, और यहाँ से आया बॉन्ड बना लिया, इसकी कमी दूर हो गई, तो एक हाइड्रोजन एक हाइड्रोजन, कितने, दो हाइड्रोजन। यही है आपका alkene कहें चाहे एथिलीन कहें, alkene, आप एथिलीन भी लिख लीजिए क्योंकि है एथिलीन, लेकिन इसको हम इन जनरल में alkene कहते हैं, एथिलीन। और जो यह आपका एच यहाँ पर अपना इलेक्ट्रॉन दे दिया और दे दिया इलेक्ट्रॉन, तो यह एच प्लस के रूप में बाहर निकलेगा, आप इसको एच प्लस। और जो हमने सल्फ्यूरिक एसिड लिया था यह एच एस ओ फोर, फिर इसको पकड़कर अपना एसिड बना लेगा H two S O four. यह रहा आपका ओवरऑल मैकेनिज्म। सो फ्रेंड्स, यदि आपको यह मैकेनिज्म पसंद आई हो तो आप एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपसे मिस ना होने पाए। Thank you.